फिर आती है continuous series. अब जो हम लोगों ने कंटीन्यूअस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ा है वहीं से क्या आएगा, वहीं से आएगा आपका continuous series, ठीक है। जो कंटीन्यूअस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन है वो क्या हो जाएगा, वो होगा आपका continuous series. उसको प्रॉपर अरेंजमेंट करना ये होता है continuous series. So a continuous series is that series which represents continuous variables showing range of values of different items of the series, ठीक है। कंटीन्यूअस वेरिएबल्स, यहाँ पर आपकी इंटीग्रल वैल्यूज भी आ सकते हैं और फ्रैक्शनल वैल्यूज भी आ सकते हैं। ये यहाँ पर कोई रूल नहीं कि फ्रैक्शन नहीं आएगा, फ्रैक्शन आपके जो डिस्क्रीट सीरीज है उसमें नहीं आ सकता, बाकी continuous series में फ्रैक्शंस आर अलाउड, ठीक है। तो यहाँ पर एक स्पेसिफाइड रेंज दी होती है और उस रेंज के बिटवीन, उस रेंज के अंदर अंदर जितनी भी वैल्यूज आती है, जितने टाइम भी वो रिपीट होता है, वो उसकी क्या बन जाती है, फ्रीक्वेंसी बन जाती है, ठीक है। So in a continuous series, the measurements are only approximations and are expressed in class intervals, that is within certain limit, ठीक है। क्लास इंटरवल्स, ये जो रेंज हम इधर बात कर रहे हैं वो क्या है बनेगी, वो बनेगी क्लास इंटरवल्स। अभी हम जो है continuous series में यूज होने वाले सारे जो डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स हैं उन्हें पढ़ेंगे कि क्या होते हैं, और वो टर्म्स आप लोगों को याद होने चाहिए, आप लोगों को पता होना चाहिए कि आप किस चीज को क्या बोलते हो, ठीक है। Here classes are framed without any break from beginning to end, ठीक है, कोई भी ब्रेक नहीं होगा बीच में। जैसे कि 40 टू 45, तो ऐसा नहीं होगा कि नेक्स्ट वाली स्टार्ट हो रही है 46 से, नहीं, ब्रेक नहीं करना है, ये वापस किससे स्टार्ट होगी, 45 से 50। ब्रेक क्यों नहीं करना है स्टूडेंट्स, उसके पीछे का रीजन क्या है। देखो मैंने एक क्लास बनाई 40 टू 45, ठीक है, फिर अगर मैं नेक्स्ट वाली बना दूं 46 टू 50 की, तो इन दोनों के बीच में 45 से लेके 46 के बीच में अगर कोई भी नंबर आ जाए तो वो फिर कहां पर हम नोट डाउन करेंगे। मान लो कि कोई नंबर है 45.5, तो ये वाला जो नंबर है फिर ये कहां पर हम नोट डाउन करेंगे, फिर हमारा जो डेटा है वो एग्जॉस्टिव नहीं रहेगा, राइट, मतलब कि वो जो है कोई नंबर्स को या कोई भी डेटा को छोड़ देगा, राइट। इस वे में जो है इसके बीच में जितने भी नंबर्स आएंगे 45 से 46 से तक, वो नंबर्स फिर इंक्लूड कहीं पर भी नहीं होंगे। तो इसलिए हम जो है अपना जो continuous series है उसमें ये बोलते हैं कि कोई भी ब्रेक नहीं होना चाहिए। वैसे आप आगे पढ़ोगे कि डिफरेंट ब्रेक वाले भी होते हैं, जैसे कि इंक्लूसिव क्लास सीरीज जो होती है उसमें ब्रेक होता है, लेकिन वो ब्रेक को भी हम क्या कर देते हैं, उस ब्रेक को भी हम वापस एक्सक्लूसिव में कन्वर्ट कर देते हैं। तो अगर यहाँ पर कोई भी ऐसा डाउट आया हो कि मैम इंक्लूसिव में होता है तो स्टूडेंट्स उसे हम कन्वर्ट भी करते हैं, ठीक है, जब ज़रूरत होती है तो वो भी कन्वर्जन हो जाता है, और वो अभी हम आगे पढ़ेंगे तब अच्छे से मैं समझा दूंगी कि कैसे किया जाता है, ठीक है। बट continuous series जो है, I hope so कि ये चीज आप लोगों को जो है क्लियर हो गई है, ठीक है।
सो, यहाँ पर जो क्लासेस है वो फ्रेम की गई विदाउट एनी ब्रेक, ये हम लोग पढ़ लिए हैं। फिर कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स अगर हम पढ़ना चाहें अंडर continuous series, ठीक है, तो इंपॉर्टेंट टर्म्स क्या होते हैं ये देखते हैं। क्लास, क्लास किसे बोला जाता है? Class hereby means a group of numbers in which items are placed such as 0 to 10, 10 to 20, 20 to 30 etcetera. जो क्लासेस मतलब कि जो हमारी, अ, ये वाली जो है 10 टू 20, 20 टू 30, इन्हें हम क्या बोलते हैं? इन्हें हम बोलते हैं क्लास, ठीक है। ये जो हम बात कर रहे थे अभी तक कि इतनी रेंज, इतनी स्पेसिफाइड रेंज में ही रखना है, उसे हम बोलते हैं कि वो क्या होती है, वो होती है क्लास, ठीक है। तो आई होप सो कि आप लोगों को क्लियर है। अब आगे से आप इसे क्या बोलोगे? आगे से आप इसे क्लास बोलोगे, ठीक है, कि 0 टू 10 वाले क्लास में इतने स्टूडेंट्स या इतनी जो है फ्रीक्वेंसी है, ठीक है, वो होती है क्लास, ठीक है। फिर क्लास लिमिट, अब क्लास लिमिट क्या है? The lowest and highest values of the variables within a class is called class limit, ठीक है। क्लास लिमिट होती है स्टूडेंट्स जैसे कि 10 टू 20, तो हमने क्या बोल दिया कि ये है क्लास, इसके अंदर आएँगे सारे जितने भी, अ, इसके अंदर पूरी जितनी भी वैल्यूज है वो क्या हो गई, ये क्लास की वैल्यूज, ठीक है। अब क्लास लिमिट की बात करें तो क्या हो गया, जो लोएस्ट और जो हाईएस्ट वैल्यू है एक क्लास की वो कहलाती है क्लास लिमिट। मतलब कि क्लास लिमिट क्या हुई, 10 और 20 इज दी क्लास लिमिट। अब इसमें भी आपके एक होती है लोएस्ट क्लास लिमिट और एक होती है हाईएस्ट वैल्यू, ठीक है। मतलब कि एक होती है लोएस्ट लिमिट और एक होती है अपर लिमिट, ठीक है। वो क्या होती है वो देखते हैं हम। So the lowest value of the class is known as lower limit, that is L1। ये जो होगा ये लोअर क्लास, ये लोएस्ट नंबर है ना आपकी क्लास का, या फिर हम बोले लोएस्ट वैल्यू आपकी क्लास की, तो ये होती है स्टूडेंट्स लोअर लिमिट, और इसे हम क्या डिफाइन करते हैं L1 से, ठीक है। ये याद रखना L1 किसे बोलते हैं हम, L1 is the lower limit, जो कि क्या है lowest value of the class. और जो हाईएस्ट वैल्यू, ठीक है, ये जो हाईएस्ट वैल्यू क्लास की, इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं अपर लिमिट या फिर L2। ये क्या हो गई, ये हो गई L2, या फिर हम इसे क्या बोलेंगे, अपर लिमिट बोलते हैं। तो अब आई होप सो आप लोगों को क्लियर है कि लोअर लिमिट क्या होता है और अपर लिमिट क्या होता है, L1 किसे क्या होगा और L2 क्या होगा। आई होप सो कि ये चीज भी आप लोगों को क्लियर होगी, ठीक है। फिर आता है क्लास इंटरवल। अब क्लास इंटरवल क्या होता है? The difference between the lower limit L1, ये L2 नहीं होगा, ये L1 होगा। लोअर लिमिट क्या होती है L1 and upper limit L2 is known as class interval. अब अभी हमने देखा कि एक क्लास है, दिस इज व्हाट 10 टू 20, ये हो गई हमारी क्लास। अब इसमें हम एक और चीज पढ़ चुके हैं लोअर लिमिट और अपर लिमिट वाली। लोअर लिमिट होती है आपकी जो लोएस्ट वैल्यू है दैट इज L1 जो है वो होगी 10, और अपर लिमिट L2 जो कि आपकी हाईएस्ट वैल्यू है क्लास की ये हो गई L2, ठीक है। ये L1 L2 और क्लास हमें पता है, इतना हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अब बात आती है क्लास इंटरवल की। तो क्लास इंटरवल क्या बोल रहा है आपको, Difference between the lower and the upper limit, ठीक है, L1 और L2 के बीच का जो डिफरेंस है वो होता है आपका क्लास इंटरवल। मतलब कि बड़ा नंबर ऑब्वियस सी चीज है कि L2 होने वाला है because L2 is the upper limit और जो हाईएस्ट वैल्यू होती है। तो आपकी जो क्लास इंटरवल है वो क्या होगी, L2 minus L1। क्या है L2, 20 minus 10 is equals to 10। तो जो क्लास इंटरवल है वो क्या आया, वो आया 10, ठीक है। So the class interval is generally indicated by the symbol I और सी। ये जो क्लास इंटरवल हम इसे कैसे इंडिकेट करते हैं, या तो स्मॉल आई या फिर स्मॉल सी, ठीक है। Class interval that is I और C is equals to L two minus L one, जो कि मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन यहाँ पर कर ही दिया है। तो इस 10 को हम बोलेंगे क्लास इंटरवल, जिसे कि हम आई या फिर सी से डिनोट करते हैं, ठीक है। तो आई होप सो कि class, class limit and class interval ये तीनों ही जो है ये आप लोगों को क्लियर हो गए हैं, ओके। फिर आते हैं नेक्स्ट पर, दैट इज रेंज। अब रेंज क्या है? So range of a frequency distribution can be defined as the difference between lower limit of the first class and the upper limit of the last class, ठीक है, ये होता है रेंज। अब देखो क्या है ये कंसेप्ट समझो। मैंने ली है classes 0 to 10, 10 to 20, 20 to 30 and 30 to 40, ठीक है, ये कुछ मेरी क्या है क्लासेस हैं। अब रेंज आपको क्या बोल रहा है स्टूडेंट्स, रेंज बोल रहा, बोल रहा है difference between the lower limit of the first class, ठीक है। अब इसमें फर्स्ट क्लास कौन सी होगी, ये हो गई आपकी फर्स्ट क्लास, ये सेकेंड, ये थर्ड, ये फोर्थ, ठीक है। तो जो फर्स्ट क्लास है उसकी लोअर लिमिट मतलब कि 0, ओके, और जो लास्ट क्लास है, ओके, और जो अपर लिमिट लेनी है आपको किसकी, लास्ट क्लास की। अब इस डिस्ट्रीब्यूशन में जो लास्ट क्लास है वो ये वाली है 30 टू 40, इसकी अपर लिमिट क्या है, 40 है। तो अब अगर मुझे रेंज फाइंड आउट करना है तो रेंज को हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, बहुत ही सिंपल वे में समझ में आ गया है। लास्ट क्लास इंटरवल का आपको क्या लेना है, सॉरी लास्ट क्लास जो है उसका आपको क्या लेना है स्टूडेंट्स, उसकी आपको अपर लिमिट लेनी है, दैट इज 40, और फर्स्ट क्लास की लोअर लिमिट लेनी है दैट इज 0, तो ये हो गया क्या 40, ठीक है। तो रेंज आपको इस वे में फाइंड आउट करना होता है, फर्स्ट क्लास की lower limit and last class की upper limit, this is what we called range, ठीक है। आई होप सो कि ये भी आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। बहुत ही इजी इजी से कंसेप्ट्स हैं, आई थिंक कि क्लियर हो रहे होंगे आपको। फिर आता है मिड पॉइंट या फिर मिड वैल्यू। अब मिड पॉइंट या मिड वैल्यू किसे बोलते हैं, देखो ये 10 टू 20 है स्टूडेंट्स। अब इसमें से हमें क्या चाहिए, इसमें से हमें चाहिए जो इसकी मिडिल वाली वैल्यू है वो।
तो वो हम कैसे फाइंड आउट करेंगे? अब मिड पॉइंट या मिडिल वैल्यू होता क्या है? So mid point is the central point of the class interval. ये जो क्लास इंटरवल है इसके जस्ट एग्जैक्टली जो सेंटर पॉइंट होगा, ओके, जस्ट एग्जैक्टली जो मिडिल में आता होगा वो वाला नंबर होता है आपका मिड पॉइंट। अब इसे फाइंड आउट कैसे किया जाता है? आप ऐसे ही थोड़ी बोल दोगे कि जो है आपका जो क्लास जो मिड पॉइंट है वो 15 होगा या कुछ भी। अब यहाँ पर तो आपको एग्जैक्टली दिख रहा है कि इतना होगा, लेकिन हो सकता है कि आपका क्लास इंटरवल कुछ और वेज में दिया हो, कुछ पॉइंट्स में दिया हो, डेसिमल्स में दिया हो, तो ऐसे केस में आप कैसे फाइंड आउट करोगे? तो उसके लिए हमारे पास में प्रॉपर जो है उसका फॉर्मूला होता है। वो क्या होता है? Lower class limit plus upper class limit divided by two. करना कुछ नहीं है, जो दोनों है दोनों को ऐड कर दो। टेन प्लस ट्वेंटी कितना हो गया? ये हो गया थर्टी, थर्टी डिवाइडेड बाय टू ये हो गया कितना? ये हो गया आपका फिफ्टीन। ठीक है, तो जो मिड पॉइंट निकला है ये टेन और ट्वेंटी का, वो कितना आ गया? वो आ गया आपका फिफ्टीन। और इसी वे में किसी भी क्लास का जो मिड पॉइंट होता है वो आप इजीली फाइंड आउट कर सकते हो। ठीक है, फिर आता है फ्रीक्वेंसी। तो फ्रीक्वेंसी तो हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, क्या होता है, कितने नंबर ऑफ टाइम्स एक चीज रिपीट हो रही है उसे हम फ्रीक्वेंसी कहते हैं। So frequency refers to the number of items और observations falling within a particular class. ठीक है, तो इसे क्या बोला जाता है? इसे बोला जाता है फ्रीक्वेंसी, जो हम साइड में लिखते हैं वेरिएबल्स के, जो भी क्लास इंटरवल के साइड में आप लिखोगे वो क्या आ गई, वो आ गई आपकी फ्रीक्वेंसी। ओके, फिर फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन ये क्या होता है, ये हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ लिया। एक टेबल होता है जिसमें कि वेरियस जो है वेरिएबल्स की वैल्यू होती है और उसके अगेंस्ट उसकी फ्रीक्वेंसी होती है। ठीक है, तो ये जो पूरा टेबल होता है इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं frequency distribution. Okay, so frequency distribution is a table which shows how the different values of a variable are distributed in different classes along with their corresponding class frequencies. ठीक है, ये टेबल क्या शो कर रहा है, ये जो टेबल है ये डिफरेंट वैल्यूज बताता है वेरिएबल की, जिन जो कि पूरी जो डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस है उसमें डिस्ट्रीब्यूटेड है और उसके साथ में उसकी जो करस्पॉन्डिंग क्लास फ्रीक्वेंसी है। अगर कंफ्यूजिंग लग रहा है तो सिंपल सी चीज है, ये एक टेबल है स्टूडेंट्स, ये है अपने क्लासेस गिवन यहाँ पर और ये हो गई क्या फ्रीक्वेंसी लिखी हुई। ठीक है, तो ये जो पूरा टेबल है ना इसे हम क्या बोलेंगे, इसे हम बोलेंगे फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन। ठीक, फिर आती है क्लास फ्रीक्वेंसी, बहुत ही इजी टर्म है। देखो ये क्लास है, ये फ्रीक्वेंसी है, तो वो क्या हो जाएगी क्लास फ्रीक्वेंसी। जीरो टू टेन क्लास की फ्रीक्वेंसी है ट्वेंटी। ओके, लेट्स से ये हम लोगों ने लिया है कि जीरो टू टेन की है ट्वेंटी, टेन टू ट्वेंटी की है फिफ्टीन। ठीक है, तो ये क्या है स्टूडेंट्स, ये ट्वेंटी, ये फिफ्टीन, ये क्या है, ये है क्लास फ्रीक्वेंसी।
यहाँ पर क्लास फ्रीक्वेंसी हमने क्यों बोला, बिकॉज हम लोगों ने फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन मतलब हमें पता है कि ये डिस्क्रीट सीरीज में भी हो सकता है और continuous series में भी हो सकता है। डिस्क्रीट सीरीज में कैसे होगा कि यहाँ पर ये क्लासेस ना गिवन होकर कोई एग्जैक्ट टर्म्स गिवन होते तो उसकी भी फ्रीक्वेंसी होती, ठीक है, फिर भी हम इस टेबल को फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन ही बोलते हैं। लेकिन क्लास फ्रीक्वेंसी स्पेसिफिकली आपको क्या बता रही है कि क्लासेस है यहाँ पर, मतलब कि ये एक continuous series होगी, क्लासेस है और क्लासेस के अगेंस्ट जो फ्रीक्वेंसी है ये कहलाती है क्लास फ्रीक्वेंसी। ओके, तो आई होप सो कि आप लोगों को जो ये हमारे कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो कि इस continuous series में आगे यूज होने वाले हैं, या आप लोगों को क्लियर हो गए होंगे सारे टर्म्स, ठीक है।